हेलो एवरीवन तो गर्मियों का मौसम शुरू हो चुका है और गर्मियों का मौसम शुरू होते ही बहुत तरीके की सब्ज़ी आने लग जाती है मार्केट में। जिस तरीके से सर्दियों में रंग बिरंगी सब्ज़ी आती है तो गर्मी में भी भिंडी, तुरई, करेला, टिंडे इसी तरीके की बहुत सब्ज़ी आती है। तो मैं आज बनाऊँगी भिंडी की सब्ज़ी जो बच्चों को तो बहुत ज़्यादा पसंद आती है और अगर आप इस तरीके से बनाएँगे तो ये बड़े और बुज़ुर्ग सभी लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी और बच्चे तो इसे मांग मांग करके खाएँगे और हमेशा कहेंगे कि मम्मी आप वही सब्ज़ी बनाइए जो आपने पिछली बार बनाई थी। तो यही सोचते हुए मैंने कहा कि आज भिंडी की सब्ज़ी बनाई जाए और इसकी रेसिपी आपके साथ शेयर करी जाए कि मैं भिंडी की सब्ज़ी किस तरीके से बनाती हूँ ताकि सभी लोगों को बहुत पसंद आती है। तो देखिए मार्केट गई थी और वहाँ से लेकर के आई हूँ भिंडी। तो अब भिंडी आपको जो लेनी है वो बिल्कुल कच्ची कच्ची और छोटे साइज़ की भिंडियाँ लेनी है। तो जो छोटे साइज़ की भिंडियाँ होती है, ये बहुत ही अच्छी होती है और कच्ची कच्ची होती है, यानी कि इसमें बीज बहुत कम होते हैं।
तो मैंने ये 250 ग्राम भिंडी ले ली है और इन्हें धो करके अच्छी तरीके से दो दो टुकड़ों में काट लिया है, यानी कि बीच में चीरा लगा करके और दो दो टुकड़ों में काटा है। अब क्या करेंगे कि फ्लेम ऑन करके और मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है और कढ़ाई के अंदर डाला है मैंने सरसों का तेल। तो मैं तो अधिकतर सरसों का तेल ही इस्तेमाल करती हूँ सब्जी में। आप जो भी तेल खाते हैं, आप वो तेल इस्तेमाल कर सकते हैं। अब देखिए, तेल जब अच्छी तरीके से गर्म हो गया है, उसके बाद मैंने डाल दी है इसके अंदर भिंडी। और भिंडी डालने के बाद आपको इसे कम से कम दो से तीन मिनट तक बहुत अच्छी तरीके से भूनना है, ताकि इसमें जो चिपचिपापन होता है, वो चिपचिपापन ख़त्म हो जाए। तो चिपचिपापन ख़त्म होने के लिए कम से कम इसे दो से तीन मिनट तक तो आपको भूनना ही पड़ेगा। तो अब मैंने इसे दो से तीन मिनट तक भून लिया है और अब हम करेंगे आगे की तैयारी। तो देखिए, ये इस तरीके से आपको फ्लेम बिल्कुल मीडियम फ्लेम रखना है, आपको फ्लेम ज़्यादा हाई नहीं रखना है। तो इस समय आप मीडियम फ्लेम पर ही इसे पकाएँ और उसके बाद मैंने डाल दिया इसमें आधी चम्मच मैंने नमक डाला है और साथ ही में मैंने आधा चम्मच इसमें हल्दी पाउडर डाला है। इन दोनों चीज़ों को डाल देने के बाद अब हम इसे अच्छी तरीके से पकाएँगे। तो कम से कम हमें इसे चार से पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पर ही पकाना होता है और जब तक ये पकती है तब तक मैं कर लेती हूँ आगे की तैयारी, जो कि सब्जी में खासकर इस्तेमाल करी जाएगी, यानी कि स्पेशली इस्तेमाल करी जाएगी। तो देखिए, मैंने मीडियम साइज़ के दो प्याज लिए हैं और प्याज को बड़े बड़े टुकड़ों में कट कर लिया है। अब बड़े टुकड़ों में कट कर लेने के बाद देखिए, इस तरीके से मैंने इसके सेल अलग कर लिए हैं, यानी कि इसको परत बाई परत खोल लिया है। तो इस तरीके से आप इसको धीरे धीरे करके और जिस तरीके से मैं अलग कर रही हूँ, आप इसी तरीके से प्याज को तीन से चार लेयर तक ही आपको इसे खोलना है। तो आप धीरे धीरे करके इसे आराम से इस तरीके से खोल लें। तो देखिए, अब मैंने इन्हें खोल करके अलग रख लिया है और साथ ही में मैंने ले लिए हैं ये तीन टमाटर लिए हैं। तो अभी तो मैं देसी वाले टमाटर ही इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि मेरी टेरेस गार्डन में बहुत सारे टमाटर आ रहे हैं। अगर आपके पास देसी टमाटर ना हो तो आप हाइब्रिड वाले टमाटर भी ले सकते हैं, लेकिन इनका टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है जो देसी टमाटर होते हैं। इनमें जूस भी बहुत ज़्यादा होता है और एक बहुत ही अच्छा खट्टापन होता है। तो चलिए टमाटर भी मैंने काट लिए हैं। अब क्या करेंगे कि दो से तीन मिनट हो गए थे और हमारी भिंडी अच्छी तरीके से पक चुकी है, यानी कि सिक चुकी है। अब मैंने इसके अंदर ऐड कर दिए हैं प्याज, जिन प्याजों को मैंने काट करके अलग किया था और साथ ही में मैंने डाल दिए हैं ये टमाटर। तो टमाटर भी आपको थोड़ा मोटा मोटा ही काटना है।
ज़्यादा बारीक टमाटर काट करके आपको इस्तेमाल नहीं करना है तो मैंने इसी तरीके से एक टमाटर के तीन से चार टुकड़े किए थे और मैंने इन्हें प्याज के साथ डाल करके और भिंडी में पकने के लिए छोड़ दिया है। अब क्या करेंगे कि जिन प्याज को हमने सेल अलग किए थे और तो और बचे हुए प्याज को अब हम बिल्कुल इस तरीके से चॉपर में बिल्कुल इसको आपको बारीक बारीक, बिल्कुल बारीक चॉप करना है। तो मैंने तो इस तरीके से इसे चॉपर में चॉप कर लिया है और अगर आपके पास चॉपर नहीं हो तो आप मिक्सर में भी डाल करके इसे पल्स मोड पर ऑन ऑफ़ ऑन ऑफ़ करके अगर चलाएँगे तो इस तरीके से आपको बिल्कुल बारीक बारीक प्याज कटे हुए मिल जाएँगे। आपको अगर मिक्सर में आप पीस रहे हैं तो आपको इसे बिल्कुल पतला पेस्ट बिल्कुल भी नहीं बनाना है। आपको देखिए, आप इस तरीके से ही इसे थोड़ा सा आपको दिख रहा होगा कि इसी तरीके से बिल्कुल बारीक कट कर लेना है आपको। इस तरीके से कटा हुआ प्याज सब्ज़ी के अंदर बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। आप आगे आगे देखिए कि सब्ज़ी कितनी टेस्टी बनती है। और अब क्या करेंगे कि मैंने दो से तीन हरी मिर्च ले ली है और साथ ही में मैंने एक छोटा सा टुकड़ा अदरक का लिया है। तो इन सारी चीज़ों को मैंने काट लिया है, यानी कि मैंने हरी मिर्च को भी टुकड़ों में काट लिया है और साथ में अदरक को भी काट लिया है। अब मिक्सर जार लेकर के मैंने डाल दिया है इसे मिक्सर जार के अंदर। तो मैंने अदरक डाला है, साथ में हरी मिर्च डाली है, आठ से दस कलियाँ लहसुन की डाली है, सात से आठ मैंने काजू डाल दिए हैं और साथ ही में मैंने इसमें थोड़ा सा फ्रेश दही डाला है, यानी कि ताज़ा दही डाला है। ज़्यादा खट्टा दही बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। तो मैंने इस तरीके से सारी चीज़ें मिक्सर में डाल करके अब हमें क्या करना है कि इसे बिल्कुल पतला पेस्ट बनाना है, यानी कि इसका बिल्कुल फाइन पेस्ट बनाना है। तो मिक्सर मैंने चला लिया है और उसके बाद देखिए इस तरीके से हमें इसका इस इतना ही पतला पेस्ट बनाना है, यानी कि बिल्कुल फाइन पेस्ट बनाना है। ज़्यादा दरदरा आप बिल्कुल ना कूट करके रखें, यानी कि ज़्यादा दरदरा आप बिल्कुल ना पीसें, आप इसी तरीके से पतला पेस्ट बना लें। और इधर हमारी जब तक मैंने पेस्ट तैयार किया है तब तक हमारी भिंडी, प्याज, टमाटर सब बहुत अच्छी तरीके से पक चुके हैं। तो मैंने इसे निकाल करके दूसरे बर्तन में रख लिया है। अब क्या करेंगे कि हम इसी कढ़ाई में थोड़ा सा सरसों का तेल और डालेंगे और तेल जब अच्छी तरीके से गर्म हो जाए उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है एक चम्मच जीरा डाला है और साथ ही मैंने दो से तीन मिर्चें, जो सूखी लाल मिर्च होती है, इसका तड़का बहुत ही अच्छा लगता है सब्जी में, तो मैंने दो लाल मिर्च सूखी हुई डाल दी है तड़के के अंदर और साथ ही में मैंने बारीक कटा हुआ प्याज डाल दिया है। तो आपको प्याज को बहुत ही अच्छी तरीके से ट्रांसलूसेंट होने तक इसे भूनना है। प्याज को बिल्कुल भी कच्चा नहीं रखना है, जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाए तब तक आप इसे अच्छी तरीके से भून लें। तो मैंने फ्लेम को अभी हाई फ्लेम पर कर दिया है और प्याज देखिए इस तरीके से बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो जाना चाहिए। प्याज जितना अच्छा भुना हुआ रहेगा सब्जी में उतना ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो आपको खाना बनाने में बिल्कुल भी जल्दीबाजी नहीं करनी है और ख़ासकर इस सब्जी को बनाने में बिल्कुल भी जल्दीबाजी नहीं करनी है। तो देखिए मैंने इसे बहुत अच्छी तरीके से पका लिया है और साथ ही में मैंने दही, अदरक, हरी मिर्च, लहसुन और काजू वाला पेस्ट जो हमने पीस करके बनाया था मैंने डाल दिया है प्याज के अंदर। अब क्या करेंगे कि जार में थोड़ा सा पानी डाल करके और वापस डाल देंगे इसी पेस्ट के अंदर। और अब हमें क्या करना है कि इसे बहुत ही अच्छी तरीके से चला करके भूनना है। तो ये जितना अच्छा भुना हुआ रहेगा मसाला, उतना ही सब्ज़ी में टेस्ट आएगा। तो देखिए इस तरीके से आप इसे बिल्कुल चलाते रहें। आप इसे बिल्कुल चलाना छोड़ें नहीं, क्योंकि इसके अंदर हमने दही डाल करके इस पेस्ट को बनाया है। अगर आप इसे छोड़ देंगे चलाना तो हो सकता है ये फट भी जाए। अब क्या करेंगे कि दो से तीन मिनट चला लेने के बाद मैंने इसके अंदर डाला है आधी चम्मच हल्दी पाउडर, साथ में तीखी वाली एक चम्मच भर करके लाल मिर्च डाली है, एक चम्मच मैंने इसमें धनिया पाउडर डाला है और साथ ही में मैंने इसमें आधा चम्मच भुना हुआ जीरा और काली मिर्च का पाउडर डाला है। आधा चम्मच मैंने नमक डाला है। नमक आपको थोड़ा कम डालना है क्योंकि हमने भिंडी को भूनते समय भी नमक मिला दिया था, तो आप इसी तरीके से थोड़ा सा कम नमक मिलाएँ। अब क्या करना है कि इस मसाले को हमें धीरे धीरे करके भूनना है और जैसे ये चिपकने लग जाए तो फिर आपको थोड़ा सा पानी इसमें मिला करके और मसाले को बहुत ही अच्छी तरीके से पकाना है, क्योंकि आधा मसाला तो हमने पहले पका लिया था और अभी हमने इसमें नमक, हल्दी, धनिया और लाल मिर्च डाली है, तो इस मसाले को भी बहुत अच्छी तरीके से पकाना है। तो देखिए अब मसाला तली में चिपकने लग गया है तो मैं थोड़ा सा पानी इसमें और ऐड करूँगी और फिर से इसे दोबारा से भूनूँगी। और जब हमारी कढ़ाई तेल छोड़ने लग जाए तो समझिए कि आपका मसाला अच्छी तरीके से पक चुका है। अब क्या करेंगे कि इसके अंदर मैंने जो भिंडी, टमाटर और साथ में प्याज मिला करके भिंडी को भूना था तो हम उसको इसके अंदर ऐड कर देंगे, यानी कि सारी चीज़ों को एक साथ मिला करके। और अब हमें इसे एक मिनट तक चला लेना है। तो एक मिनट तक चला लेने के बाद अब मैं इसके अंदर डाल दूँगी पानी। तो पानी आपको थोड़ा सा कम ही रखना है, आपको ज़्यादा पानी बिल्कुल भी नहीं लगाना है। आप मैं, मुझे तो ये सब्ज़ी थोड़ी गाढ़ी गाढ़ी ही पसंद आती है, तो आप इसको बिल्कुल पानी जैसा नहीं करें, आप इसको इतना ही पानी डालें कि आपको भिंडी दिखाई देती रहे। इतना भी पानी नहीं डालें कि भिंडी पानी के अंदर डूब जाए। तो देखिए इस तरीके से आपको भिंडी दिखाई दे रही होगी जब जैसे मैंने पानी इसके अंदर डाला है। और अब हमें इसे अच्छी तरीके से कम से कम दो मिनट तक उबाल आने के लिए छोड़ देना है। अब इसमें उबाल आने लग गया है तो मैंने इसमें डाल दिया है गरम मसाला। तो मैंने घर में ही पिसा हुआ गरम मसाला इस्तेमाल किया है। इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी है और इसका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा है। तो मैं हमेशा आपसे रिक्वेस्ट करूँगी कि आप जब भी गरम मसाला इस्तेमाल करें तो आप घर में ही ला करके कूट करके और स्टोर करके रखें। तो मैं तो हमेशा इसी तरीके से स्टोर करके रखती हूँ। और देखिए इस तरीके से अब हमारी सब्जी बन करके हो गई है रेडी। तो अब मैं खाना निकालने की तैयारी करती हूँ, यानी कि प्लेट सर्व करती हूँ। तो मेरा वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आता हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो अब मिलते हैं नए वीडियो में नई रेसिपी के साथ। आप लोग अपना ख्याल रखें और मेरे वीडियो को इसी तरीके से देखें। धन्यवाद।